अस्सलाम वालेकुम। Instrumentation of UV visible spectroscopy, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर instrumentation की बात करेंगे तो हमारे पास UV-Visible spectrometer दो तरह के होते हैं। हमारे पास कितने तरह के टाइप्स हैं? हमारे पास there are two types of there are two types of two types of types of UV visible spectroscopy या spectrometer. UV visible spectrometer spectrometer. हमारे पास जो UV-Visible spectrometer होता है ये दो तरह के होते हैं। पहला जो हमारे पास टाइप है ये है single beam spectrometer, single beam spectrometer, beam spectrometer, spectrometer. और इसके बाद जो सेकंड टाइप है वो है double beam spectrometer, double beam spectrometer. आज की इस वीडियो के अंदर जो चीज़ हम डिस्कस करेंगे वो है सिर्फ और सिर्फ single beam spectrometer. इसके बाद नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे डबल बीम स्पेक्ट्रोमीटर। चलिए हेडिंग दे दो, single beam spectrometer, single beam spectrometer, spectrometer. अच्छा, अगर सिंगल बीम का और डबल बीम का मतलब क्या है? सिर्फ सिंपल सा डिफरेंस है। अगर आप single beam spectrometer लेते हो तो इसके लिए सैंपल और रेफरेंस सेल सेम होगा। अगर डबल बीम की बात करते हो तो इसमें सैंपल सेल और रेफरेंस सेल दोनों अलग अलग होते हैं। कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सारे कंपोनेंट सेम हैं, सिर्फ एक चीज़ का फ़र्क है वो है सेल, जिसके अंदर आपने सैंपल सोल्यूशन लेना होता है और ब्लैंक सोल्यूशन लेना होता है। भाई ये सिंपल सी बात याद रखिएगा। इसमें क्या होता है, in single beam spectrometer, in single beam, single beam spectrometer, single beam spectrometer में cell for cell for sample, sample के लिए जो सेल होता है, and for blank, and for blank. Blank होता है हमारे पास सॉल्वेंट को अकेले डाल के हम चीज़ चेक करते हैं कितनी एब्जॉर्बेंस आ रही है। इसके बाद एनालाइट आपका कितनी एब्जॉर्ब कर रहा है लाइट को, सही है। For blank are same, are same. बस ये एक सिंपल सी चीज़ है, इसको याद रखिएगा। यही दोनों के अंदर मेन डिफरेंस है। अब इसके जो मेन कंपोनेंट है, कंस्ट्रक्शन की बात कर लेते हैं। क्या चीज़ हमारे पास नेक्स्ट आ जाएगी, कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन की बात हम डायग्राम बना के करेंगे। सबसे पहले हमारे पास चीज़ आ जाती है वो है सोर्स ऑफ लाइट। हमारे पास क्या चीज़ आ जाती है, सोर्स, Source of radiation, radiation. सबसे पहले हमारे पास सोर्स ऑफ रेडिएशन होना चाहिए। सोर्स ऑफ रेडिएशन ऐसी चीज़ जिसके अंदर से रेडिएशन निकले, रेडिएशन को एमिट करे किस रीजन में, UV-Visible रीजन में। अब जो हमारे पास सोर्स ऑफ रेडिएशन इस UV-Visible spectroscopy में यूज़ कर रहे होते हैं वो चंद एक ये वाले हैं। हमारे पास सबसे पहला जो सोर्स ऑफ रेडिएशन है वो है hydrogen and deuterium lamp, hydrogen, hydrogen and deuterium, deuterium lamp, ये हमारे पास पहला सोर्स है। इसके बाद हमारे पास आ जाती है सेकंड सोर्स की बात। सेकंड सोर्स जो हम यूज़ करते हैं वो है xenon lamp, xenon lamp. Third source हमारे पास है मरकरी लैंप, एच जी लैंप। और फोर्थ जो सोर्स है ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यह है tungsten filament, tungsten filament. Tungsten filament कहाँ पे होता है? ये जो आपका आम बल्ब है ना, जो घरों के अंदर इस्तेमाल करते हैं, सौ वोट का बल्ब होता है, उसके अंदर जो बारीक सा एक स्प्रिंग होता है वो टंगस्टन फिलामेंट होता है। उससे भी आप UV-Visible spectroscopy में एज अ रेडिएशन सोर्स के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हो। चलो जी, ये बात होगी हमारे पास रेडिएशन सोर्स की। रेडिएशन सोर्स के बाद जो नेक्स्ट चीज़ आती है बच्चे वो है chromator, monochromator. Next source चीज़ हमारे पास कौन सी चीज़ आती है वो है मोनोक्रोमेटर। अब मोनोक्रोमेटर कौन सी चीज़ होती है? ऐसी चीज़ जो सिंगल वेवलेंथ को ऑब्टेन करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। यहाँ से देखो सोर्स ऑफ लाइट से जो रेडिएशन आएगी उसकी मुख्तलिफ वेवलेंथ होंगी। इस जब इस मोनोक्रोमेटर के अंदर से गुजरेंगी तो वही रेडिएशंस सिर्फ और सिर्फ सिंगल वेवलेंथ को आगे गुजरने देगा। इस चीज़ को हम नाम दे रहे होते हैं मोनोक्रोमेटर। अब जो मोनोक्रोमेटर हमारे पास यूज़ हो रहे होते हैं वो चंद एक ये वाली किस्में हैं जिसको हम यूज़ कर सकते हैं मोनोक्रोमेटर। पहले नंबर पर आ जाता है फिल्टर, पहले नंबर पर हमारे पास होते हैं फिल्टर। इसके बाद सेकंड नंबर पे मोनोक्रोमेटर में आ सकता है प्रिज्म। क्या चीज़ आ सकती है? प्रिज्म। आप प्रिज्म को भी एज अ मोनोक्रोमेटर इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है वो है डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग, डाइफ्रैक्शन ग्रेटिंग। और इसके बाद हमारे पास एक और भी सोर्स है मोनोक्रोमेटर के तौर पे जो हम यूज़ कर सकते हैं, वो है transmitting grating, transmission, transmission grating. ले ये चंद एक हमारे पास चीज़ें हैं जिसको आप एज अ मोनोक्रोमेटर इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह हम हर एक चीज़ की एक्सप्लेनेशन करेंगे। फ़िल्टर क्या होता है, प्रिज्म से आप किस तरह यूज़ कर सकते हो मोनोक्रोमेटर के तौर पर, डिफ्रैक्टिंग डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग क्या है, ट्रांसमिशन ग्रेटिंग क्या है, ये सारी की सारी चीज़ें इंशाअल्लाह ताला हम डिस्कस करेंगे। चलिए जी, मोनोक्रोमेटर से जैसे ही लाइट पास होती है, इसके आगे हमारे पास पड़ा होता है सेल। इसके नेक्स्ट हमारे पास क्या होता है, ये पड़ा हुआ है सेल। अब सेल के अंदर हमने डाला होता है एनालाइट, जिस चीज़ की हमने एनालिसिस करना होता है ये हमारे पास है सेल। और सेल के अंदर हमने कौन सी ली होती है, एनालाइट, एनालाइट। और सेल के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट चीज़ आती है वो है हमारे पास डिटेक्टर। नेक्स्ट हमारे पास जो कंपोनेंट है वो क्या है, डिटेक्टर। डिटेक्टर, डिटेक्टर के बाद एम्पलीफायर आ जाएगा, एम्पलीफायर। एम्पलीफायर के बाद लास्ट वाली चीज़ आपकी रिकॉर्डिंग होती है, क्या होगा, रिकॉर्डर। अब रिकॉर्डर में क्या होता है कि आपका जो पीछे से सारी की सारी एब्जॉर्बेंस या ट्रांसमीटर्स आती है वो रिकॉर्डर ग्राफ की फॉर्म में आपको रिकॉर्ड करके दिखा देता है कि हमारे पास जो कंपाउंड था उसका एब्जॉर्बेंस या ट्रांसमिटेंस कितनी हुई है, किस वेवलेंथ पे हो रही है। तो वो हमारे पास ग्राफ की फॉर्म में रिकॉर्डर रिजल्ट दिखा देता है। हमारे पास इस तरह कुछ ग्राफ आ जाता है। आप इस ग्राफ से अंदाज़ा लगा सकते हो कि वो कंपाउंड के अंदर कौन सा फंक्शन ग्रुप मौजूद है, कौन सी चीज़ मौजूद है, कौन सी ट्रांजिशन हुई है। यह सारे के सारे हमारे पास है जी कंपोनेंट ऑफ, या फिर कंस्ट्रक्शन बात कर सकते हैं, या components of single beam spectrometer. Single beam spectrometer याद रखिए हमारे पास सोर्स ऑफ लाइट होगा, इसके बाद मोनोक्रोमेटर, मोनोक्रोमेटर के बाद सेल होगा, सेल के बाद डिटेक्टर। और डिटेक्टर जो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं वो चंद एक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। पहले नंबर पे जो हम यहाँ पे डिटेक्टर यूज़ कर सकते हैं वो है फोटोवोल्टिक सेल। क्या यूज़ कर सकते हैं, photovoltaic cell, voltaic cell. इसके बाद जो सेकंड चीज़ हमारे पास डिटेक्टर के तौर पे इस्तेमाल की जा सकती है वो है photo tubes, photo tubes. Third number पर जो चीज़ हमारे पास एज ए डिटेक्टर इस्तेमाल की जा सकती है वह है photo multiplier tube, photo multiplier tube. और लास्ट वाली जो चीज़ है वो है सेमीकंडक्टर डिटेक्टर के तौर पर भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं, सेमी कंडक्टर। ये चंद एक चीज़ें हैं जो कि हम एज अ डिटेक्टर यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। लीजिए हमारे पास था instrumentation of UV visible spectroscopy. इसमें सिर्फ और सिर्फ single beam spectrometer को डिस्कस किया है। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे डबल बीम स्पेक्ट्रोमीटर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें।